मुख्यमंत्री ज्वयरम ठाक और देवदेश से कांगडा प्रवास पर धर्मिशाला पहुँचे इस दुरान बीजपी मंडल के ओर से उनका स्वागत किया गया साथी मुख्यमंत्री ने बीजपी मंडलों के साथ मेराथन बैठके भी की मुक्यवंद्री ने कारिकरताओं को मिशन रिपीट को लेकर भी बात्च्विक की और केंद्र और प्रदेश सरकार की कल्यान कारी योजनाओं को जंजन तक पहुचाने का निर्देश भी दिया साथी कारेकरताओं के समस्याओं को जाना और आपस में सामन जस से बिठा कर कारे करने की बात कही ताकि 2022 में बीजिपी की सरकार को एक बार फिर से रिपीट किया जा सके बैट्वियों में सब रहने वाला वो तौम नहीं बताएंगे लेकिन अच्छी कॉडिनेशन के साथ हमारी वर्किन शुरू हो और काम अच्छा चल रहा है सारी पार्टी और सरकार मिलकर के काम कर रहे हैं और इसलिए कारेकरतों की बात को सुनना बहुत जरूरी है तो यह मंडल मिलन का कारेकरम हमारा ही काफी दिनों से चला और उसमें बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं सभी कारेकरतों की और से बहुत जबरदस्त इस बात के लिए आग रहे है कि सभी मंडलों में 68-88 मंडलों म क्या हैं तो इसलिए इस क्रम को आगे बढ़ाएंगी बस कि कि मुनकोटिया जी के बियान पर में कोई ज़्यादा टिपनी करना उचित नहीं समझता हूं उनके क्रेडिबिलिटी के विशे को लेकर के सारा परदेश जानता है मैं सिर्फ इतने कहना चाहता हूं जो घटना हुई है दुखत हुई है और जितनी सक्त कारवाई हमने की है आज से पहले कभी भी माफिया के खिलाफ नहीं हुए और ये माफिया कौन है इस पर भी नजर मा ने की आफशक्ता है उनका इत्यास निकल रहा है उनकी पहचान आपके सामने है तो इसलिए मैं सिर्फ इतने ही कहना चाहता हूं कि हमने सक्त कारवाई करने के लिए कहा है और ऐसी कारवाई जो आने बले समय के लिए उदारन बने लगाता है की क्रम चलते रहते हैं उसे बात झालुझा तरिया